हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। हम लोग जो है ISRO VSSC 2021 के OFFICIAL QUESTION PAPER का डिस्कशन कर रहे हैं, जिसमें हमने पार्ट वन में थर्टी क्वेश्चंस का डिस्कशन किया है। इसके बाद आज की इस वीडियो में हम पार्ट टू में थर्टी वन से आगे की क्वेश्चंस का डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो लोग भी इसरो की तैयारी वगैरह कर रहे हैं वो लोग कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि इसरो के जो भी एग्जाम होते हैं वहाँ पे कौन-कौन से टॉपिक से और किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए ज़्यादा देरी न करते हुए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा जो थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है यह आपका कैलकुलेशन से संबंधित क्वेश्चन है। तो मैंने आपको पहले ही वीडियो में बताया था कि जितने भी कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन हैं फार्मूला बेस्ड और जितने भी मैथमेटिक्स के क्वेश्चन हैं यानी कि नॉन टेक के क्वेश्चन हैं, वे सभी जो हम एक अलग उसके लिए हम एक अलग वीडियो बनाएंगे और सारे क्वेश्चन को एक ही वीडियो में समराइज करके आप लोगों के साथ में डिस्कस करेंगे। तो हम आज की इस वीडियो में जो है केवल पुनः जो टेक्निकल क्वेश्चन है उन्हीं क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए आगे देखते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका thirty one number, thirty two number का, ठीक है। क्वेश्चन है, एक ही रिंच के नट के सभी प्रकार आकार के लिए प्रयुक्त उस स्पैनर की पहचान करें जिसमें समतल पृष्ठ के साथ हनुजय यथा जो, जो स्क्रू की मदद से समांतर में खुलता है। ये थोड़ी सी मैं आपको पहली वाली वीडियो में बताया था कि जो इसरो का जो QUESTION PAPER होता है उसमें थोड़ी लैंग्वेज की जो है बहुत प्रॉब्लम होती है, क्योंकि लैंग्वेज ऐसी दे देता है हिंदी वाली कि जो स्टूडेंट्स को समझ नहीं आती, ठीक है। तो इसलिए हम आपको बताएंगे कि आप जो है क्वेश्चन सॉल्व करते समय इंग्लिश वाले पोर्शन को ध्यान से पढ़िएगा, इंग्लिश के क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो अब हम पढ़ते देखते हैं कि इंग्लिश में क्या दिया हुआ है। इंग्लिश में दिया है identify the spanner suitable for all purpose of nuts and in a range which has jaw with plane surface that open parallel with the help of screw. यानी कि हमें उस स्पैनर के नाम बताना है, ठीक है, जो सभी प्रकार के साइज के नट्स को लिए क्या होता है सूटेबल होता है और सभी प्रकार के रेंज के नट्स के लिए सूटेबल होता है। Which has jaw with plane surface, जिनके जबड़े की जो जबड़े होते हैं वो क्या होते हैं, उनके प्लेन सरफेस होते हैं, ठीक है। That open parallel to the with the help of a screw, और जो इन जिनके जबड़े को एक स्क्रू के माध्यम से पैरेलली खोला जाता है। तो कौन सा स्पैनर होता है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को जो है डाउट सेक्शन में रखा गया है और I think इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो आपका एडजस्टेबल स्क्रू ड्राइव होना चाहिए। क्या होना चाहिए? एडजस्टेबल, एडजस्टेबल जो है रिंच होना चाहिए, ठीक है। बाकी इसमें क्वेश्चन नहीं दिया है तो एडजस्टेबल रिंच या इसे मंकी रिंच भी कहते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें क्वेश्चन आपका नहीं दिया है आंसर, तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। ऐसे आपका मंकी रिंच इसमें राइट आंसर हो जाएगा या एडजस्टेबल रिंच इसमें होना चाहिए था, ठीक है। अगले क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर का, भी ब्लॉक के साधारणतया उपलब्ध ग्रेड कौन से हैं? तो ये तो क्वेश्चन आसान है, आपको पता होगा कि वी, वी ब्लॉक जो होते हैं हमारे, ये गोले जाब को पकड़ने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं और इनकी बॉडी कॉस्ट आयरन की बनाई जाती है। इसके साथ ही ये दो ग्रेड अलग अलग ग्रेड में पाए जाते हैं, ग्रेड ए और ग्रेड बी, ठीक है। और परिशुद्धता की बात करें तो ग्रेड बी वाला जो वी ब्लॉक होता है वो काफ़ी अधिक परिशुद्ध होता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि कौन सा भी जो है भी जो है आपका क्या कहते हैं वी ब्लॉक माइल्ड स्टील का बनाया जाता है। या ये क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि वी ब्लॉक जो है बी ग्रेड का कौन से धातु से बनाया जाता है, तो याद रखिएगा आपका माइल्ड स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। और इनका प्रयोग किस लिए करते हैं, तो गोले जाब को जो है सहारा देने के लिए हम भी ब्लॉक का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इसमें आपका थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ए एंड बी, ठीक है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका थर्टी फोर नंबर का, ये भी कैलकुलेशन से संबंधित क्वेश्चन है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है thirty five number, thirty five number question पूछा गया है, प्रतिरूप निर्माताओं द्वारा संचकन प्रति प्रतिरूप तथा कोर बॉक्स बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है। इंग्लिश में देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है, कह रहे हैं which among of the following is used for laying out casting pattern and core box by pattern makers, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि जो पैटर्न मेकर होते हैं, ठीक है, उन वो जो है आपकी कास्टिंग वगैरह करने के लिए, लिंक करने के लिए, यानी कि मार्किंग करने के लिए किस जो है रूल का प्रयोग करते हैं। तो इसमें से हम जो याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि श्रिंक रूल के द्वारा जो है जो है आपकी हम क्या करते हैं, पैटर्न मेकर द्वारा मेकर द्वारा जो है श्रिंक रूल का इस्तेमाल किया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है बार बार कि श्रिंक जो है पैटर्न मेकर कौन से रूल का इस्तेमाल करते हैं, तो याद रखिएगा श्रिंक रूल का इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, श्रिंक रूल, ठीक है। और इनसे इनके एक क्वेश्चन और पूछ सकता है कि इनका जो साइज होता है वो आपकी जो नॉर्मल साइज जो रूल होते हैं उनसे थोड़ी क्या होती है, बड़ी रखी जाती है, क्योंकि जो मोल्डिंग वगैरह का कास्टिंग का हम काम करते हैं तो जब जो क्या होते हैं उनको हम गर्म गर्म कंडीशन में नापते हैं, और जब वो जब ठंडा होता है तो उसकी साइज़ थोड़ी सी क्या होती है, डायमेंशन में कमी आती है। इस वजह से इसका जो साइज़ है वो एक्चुअल रूल से जो है थोड़ा सा बड़ा रखा जाता है, किसका, श्रिंक रूल का, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आई होप आपको कुछ कुछ चीज़ें समझ में आ रही होगी कि किस प्रकार से क्वेश्चन जो है और कौन-कौन से टॉपिक से आपके इसरो के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा तो अभी आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। अगला क्वेश्चन है हाइड्रोमीटर, उसके बाद डैश सिद्धांत पर कार्य करता है, रिक्त स्थान को उचित उत्तर से भरें, ठीक है। आपसे यहाँ पे हाइड्रोमीटर के वर्किंग प्रिंसिपल से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखिएगा जो हाइड्रोमीटर है आपका उलवकता के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। इस पे इसके बाद मैं आपको बता दूं कि कई सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं जिसके वर्किंग प्रिंसिपल से संबंधित भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि माइक्रोमीटर। तो याद रखिएगा माइक्रोमीटर जो है आपका नट और बोल्ट के सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके साथ इस, इसके साथ ही जो है आपका क्या कहते हैं डायल टेस्ट इंडिकेटर, ये रैक और पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है। और जो आपका वर्नियर कैलिपर है ये दो स्केलों के अंतर के बीच के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको याद रखने हैं क्योंकि इंस्ट्रूमेंट के वर्किंग प्रिंसिपल से संबंधित भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर का, ये भी आपका कैलकुलेशन से संबंधित क्वेश्चन है फिजिक्स का। तो हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से बड़ा वृत्त बनाने के लिए समानता प्रयुक्त औजार का चयन करें। ठीक है, तो ये तो सिंपल हिंदी है, आप इसको आसानी से समझ सकते हैं कि यहाँ पे आपको वृत्त बनाना है बड़े साइज का, तो इसके लिए हम कौन से टूल का प्रयोग करेंगे। तो याद याद रखिएगा बड़े साइज का टूल बनाने के लिए हम ट्रेमल का प्रयोग करते हैं। तो इसमें आपका थर्टी एट का ट्रेमल आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको एक आइडिया लग जाएगा ना कि कौन कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं और किस टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसमें ट्रेमल आपका बड़े साइज़ को वृत्त बनाने के लिए हम ट्रेमल का यूज़ करते हैं, तो ट्रेमल इसमें आपका थर्टी एट का राइट आंसर है, थर्ड ऑप्शन सही है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है फोर्टी नंबर का, छोटे व्यास के छिद्रों को परिष्कृत करने के लिए किस स्क्रैपर का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा जो स्क्रैपर वगैरह होते हैं ये आपके जो है आपके टूल स्टील से बनाए जाते हैं। ठीक है, और इनका प्रयोग जो है स्क्रैपिंग करने के लिए हम करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन है पूछ रहा है कि which scraper use to finish hole of small diameter, यानी कि छोटे साइज के होल को फिनिशिंग करनी हो तो हम किस स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा छोटे साइज के स्क्रैपर को जो है हम प्रयोग करते हैं छोटे जो है छोटे साइज के डायमीटर को फिनिश कर, की फिनिशिंग करने के लिए हम जो है त्रिकोणीय स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं, या यानी कि ट्रायंगुलर स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, और इसके साथ ही एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बार बार पूछा जाता है जो कि है आपका स्क्रैपर से संबंधित कि बियरिंग की बियरिंग के लिए हम कौन से स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा बियरिंग के लिए हम बुल नोज स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। और इसके साथ ही याद रखेंगे कि चौड़ी सतहों की स्क्रैपिंग करने के लिए हम फ्लैट स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं। तो स्क्रैपर से संबंधित ये आपके दो तीन पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। ठीक है, क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है स्क्रू पिच का परास करीबन है, यानी कि the range of a screw pitch gauge is about. तो याद रखिएगा जो स्क्रू पिच गेज होता है इसकी जो रेंज होती है 0.35 मिलीमीटर से लेकर के 0. पॉइंट जो है आपका 0.35 मिलीमीटर से लेकर के 5 मिलीमीटर तक आपकी इसकी रेंज होती है। तो याद रखेंगे स्क्रू पिच गेज का जो रेंज होता है वो 0.35 से लेकर के 5 मिलीमीटर तक होता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको आज की इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आप भी याद रखिएगा इसका थर्ड जो सेकंड ऑप्शन है आपका सही हो जाएगा बी। ठीक है, चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, Select the most appropriate form the following which is function of tap washer. ठीक है, यानी कि क्वेश्चन पूछ रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से टैप वाशर के प्रकार के संबंधित सबसे उचित उचित का चयन करें। इसमें टैप वाशर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि टैप वाशर का कार्य क्या है, तो याद रखिएगा टैप वाशर को का प्रयोग करते हैं हम लट को नॉक लॉक करने के लिए। तो किनारों से लॉक को नॉट करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पे आपका टैब जो है आपका टैप वाशर का हम प्रयोग करते हैं। तो इसमें आपका फोर्थ जो है ऑप्शन है नट को लॉक करना, इस यह कार्य होता है किसका, टैप वाशर का। ठीक है, तो आप याद रखिएगा। और वाशर का प्रयोग किस लिए करते हैं, तो वाइब्रेशन वगैरह से बचने के लिए या नट को कम या कंपोनेंट्स को ख़राब होने से बचाने के लिए हम नट वगैरह का जो है सॉरी वाशर का प्रयोग करते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है एग्जाम में कि वाशर किस धातु के बनाए जाते हैं, तो याद रखेंगे कि वाशर जो है आपके अलग अलग धातु के बनाए जाते हैं, लेकिन कॉमन एक बात करें तो ये माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। ठीक है, जैसे कि आपके नट और बोल्ट पूछता है कि किस धातु के बनाए जाते हैं, तो ये माइल्ड स्टील के ही बनाए जाते हैं। और वाशर की बात करें तो ये भी माइल्ड स्टील का बनाया जाता है। और इसका कार्य क्या होता है, तो बड़े क्षेत्र में बल को फोर्स को डिवाइड करना यह वाशर का कार्य होता है, यह कंपोनेंट को खराब होने से बचाता है। ठीक है, तो ये सभी आप पॉइंट्स आपको याद रखना है वाशर से संबंधित। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये भी कैलकुलेशन से संबंधित क्वेश्चन है, तो अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फोर नंबर का। फोर्टी फोर नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया है फिट्स के किस वर्गीकरण के अंदर ड्राइविंग फिट आता है। तो ये भी क्वेश्चन एक्सेप्शन में रखा गया है, तो इसको छोड़ देते हैं हम। ऐसे फिट आपको याद रखने के तीन प्रकार की होती हैं, क्लियरेंस फिट, ट्रांजिशन फिट और इंटरफियरेंस फिट। ठीक है, हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, ये भी कैलकुलेशन वाले क्वेश्चन ज़्यादा वीडियो इसमें दिया है, तो ये एटलीस्ट आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि कैलकुलेशन से संबंधित आपको क्वेश्चन को तैयार करके जाना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है पूछा गया है आपसे, माइक्रोमीटर के उस भाग का नाम बताइए जो मापन के दौरान किसी जाब के समान व्यास दाब को कायम रखने में सहायक होता है। तो याद रखिएगा माइक्रोमीटर में आपके कई सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे कि एनविल हो गया, स्पिंडल हो गया, फ्रेम हो गया। ठीक है, उसी में एक होता है रैचेट स्टॉप। तो रैचेट स्टॉप क्या करता है, ये ये यूनिफॉर्म प्रेशर को जो है कंट्रोल करता है, यानी कि एक समान जो इसमें दाब को लगाने में यह क्या करता है, जाब के ऊपर यह मदद करता है। ठीक है, और इसमें बटर थ्रेड कटी रहती है, ये भी आपको याद रखना है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि रैचेट स्टॉप में कौन सी थ्रेड कटी रहती है, तो याद रखेंगे कि बटर थ्रेड कटी रहती है। और जब यह जो है एक यूनिफॉर्म प्रेशर लगा देता है तो ये चट चट की उसमें से आवाज़ आती है। ठीक है, तो यह किसके लिए होता है रैचेट स्टॉप माइक्रोमीटर में, तो यह प्रेशर को नियंत्रित करने के लिए। ठीक है, रैचेट स्टॉप दिया जाता है। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, नेम द पार्ट. ठीक है, क्वेश्चन है name the part of the micrometer that helps in the maintaining uniform pressure. ठीक है, तो यूनिफॉर्म प्रेशर के लिए हम क्या करते हैं, रैचेट स्टॉप का प्रयोग करते हैं। ठीक है, बाकी लॉक नट की बात करें, ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछता है, तो याद रखिएगा जॉब पे रीडिंग को सेट करने के बाद जो रीडिंग को जो है लॉक करने के लिए हम लॉक नट का प्रयोग करते हैं, ताकि रीडिंग जो है आपकी कम ज़्यादा ना हो। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट नंबर का, पेंच की गहराई विभिन्न प्रकार की होती है, निम्नलिखित में से अधिकतम गहराई से युक्त पेंच का चयन करें, ठीक है। Depth of the thread various from type to type, ठीक है। From the following choose the thread with maximum depth, यानी कि इसमें से किस थ्रेड की जो गहराई होती है सबसे अधिक होती है। तो याद रखिएगा जो आपका इसमें दिया है बटर थ्रेड, लेकिन आई थिंक इस यह रॉन्ग आंसर है, ठीक है। लेकिन फिर भी जो आपका जो डिपार्टमेंट है उसी को हम कंसीडर करेंगे। तो इसमें आपका बटर थ्रेड आपको याद रखना है कि बटर थ्रेड की गहराई जो होती है सबसे अधिक होती है, ठीक है। और यह जो है आपके रफ कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे कि रेलवे की कपलिंग के लिए अभी हम बटरस थ्रेड का ही प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि रेलवे की कपलिंग बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सॉरी, तो यहाँ पे बटरस थ्रेड आपका राइट आंसर हो जाएगा। हम आपको बताया था अभी कि जो आपका रैचेट स्टॉप होता है उसमें क्या होती है, बटरस थ्रेड कटी होती है और ये रफ कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 49 नंबर का, निम्न कार्बन इस्पात में कार्बन का मात्रा होती है, यानी कि लो कार्बन स्टील में, ठीक है, कार्बन की मात्रा कितनी होती है। तो याद रखिएगा लो कार्बन स्टील में 0.1 से लेकर के 0.3% तक कार्बन होती है। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा 0.1 टू 0.3% इसका राइट आंसर है। लो कार्बन स्टील में यही ये आपकी मात्रा होती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सदिश राशि का चयन करें। तो ये तो साइंस का क्वेश्चन है, फिर भी आप याद रखिएगा कि जो संवेग होता है यह सदिश राशि के अंतर्गत आता है, ठीक है। राशियाँ दो प्रकार की होती हैं, एक भौतिक राशि, एक रस, सॉरी, एक सदिश राशि और एक अदिश राशि, ठीक है। तो आपको याद रखना है इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन आपका सही होगा, संग, संवेग आपका मोमेंटम जो है आपका यह है क्या है, सदिश राशि है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम 50 नंबर तक के क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको एक आइडिया लग गया होगा कि फिर आपको इसरो के एग्जाम की तैयारी करनी है तो कौन-कौन से टॉपिक को आपको ज़्यादा फोकस करना है और किस प्रकार के क्वेश्चन जो है आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। और पुनः मैं आपको बता दूं कि वीडियो आपको बहुत देखने के लिए लास्ट तक बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी हमारी वीडियो है उसका अपडेट आपको मिलता रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।